राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। ये देखिए, हमने बिना कलर के और तीन कलर में ये हमने गुंजिया बनाई है। और ये वो गुंजिया हैं, इनको शुगर पेशेंट भी खा लें तो कोई परेशानी नहीं है। मन तो भाई सभी का करता है त्यौहार के समय पे कि सब खाएँ गुंजिया और हम लोग ऐसे जिनके शुगर है वो बैठे देखे तो उनको चाहिए ना। मैंने ये एक बड़ा चम्मच लेके घी डाल दिया है इसमें और ये मैंने मूंग को पहले अच्छे से पोंछ लिया है, साफ़ कर लिया है और भिगोई नहीं थी मैंने ये, मैंने सूखी इसको भून रही हूँ और इसको खूब अच्छे से भूनना है। इसका कलर चेंज हो जाएगा बिल्कुल, तब तक इसको भूनते जाना है। आप एक बार इस तरीके से गुजिया बनाकर तो देखिए कितना स्वाद आता है, बहुत स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए कलर बदल गया ना इसका। इसको चार पाँच मिनट लग जाती है भूनते भूनते। ये देखिए अब मैंने इसको निकाल लिया है थाली में अलग, तो ये ठंडी हो जाएगी फिर मैं इसको पीसूँगी। अब मैंने इसी में ये गरम थी कढ़ाई, घी गरम था, उसी घी में मैंने बादाम डाल दिए थोड़ी सी कतरन और थोड़ी सी काजू की डाल दी है, थोड़ी पिस्ता डाल दूँगी और थोड़ी किशमिश डालूँगी, जिससे कि ये हल्के से गर्म हो सिक जाएंगे। ये देखिए इतना बहुत गर्म था ये, अब ये इसमें थोड़े से सिक जाएंगे तो सही रहेंगे, नहीं तो कोई ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन घी बच रहा था इसलिए मैंने इसमें डाल दिया, गर्म घी था बहुत। अब मैं दाल को पीस रही हूँ इसमें डाल के, अब इस दाल को पीस लेती हूँ। दाल देखिए मैंने पीस ली है और अभी ये मैं निकाल लेती हूँ इन्हीं जो ये मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल रखे हैं ना इन्हीं में। और ये तीन चम्मच में भर के, तीन चार चम्मच में ये नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। और ये तीन चम्मच मैंने लिया है मिल्क पाउडर, आप हो तो लें, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है मिल्क पाउडर। और ये लिया है मैंने गुड़ कस करके, मेरे पास वो ब्राउन वाला गुड़ नहीं था, जो चॉकलेटी सा होता है ना, वो बाद में आया था, यही था, तो मैंने इसी को कस के कद्दू कस करके और इसमें मिला लिया है। तो है ना, देखिए शुगर शुगर वालों के लिए अच्छी मिठाई, उनको नुकसान नहीं करेगी, लाइट मीठा होता है, ज़्यादा होता नहीं है और बहुत स्वादिष्ट बनती हैं और हेल्दी भी हैं। ये मैंने पालक देखी है, मैंने पालक पीसी है और अब मैं पीसूँगी चुकंदर। ये मैंने एक चुकंदर महीन काट के और पानी डाल के इसको पीस लिया है। अब मैं आटा लगाने जाऊँगी। ये लिया है मैंने आटा और अब इसमें ले रही हूँ मैं एक कटोरी भर के बेसन।
और इसका आधा कटोरी लूँगी मैं सूजी। यकीन मानिए ये बहुत स्वादिष्ट बनती हैं, हेल्दी हैं और इनको आप आराम से खा सकते हैं। कोई नुकसान नहीं है इनसे, मैदा नुकसान करती है, ये नुकसान नहीं करती। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है जिससे कि नहीं थोड़ा अच्छा लगता है, टेस्ट बढ़ जाता है उसका। और ये देखिए अब तेल डाल के मैंने मोयन डाल रही हूँ। ये मोयन डाला है मैंने मूंगफली के तेल का इसमें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है, आपने मुझे रंग बिरंगी गुंजियाओं में बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। ये देखिए ये बहुत, ये मैंने आटा लगा लिया पालक वाला और अब ये लगा रही हूँ मैं चुकंदर वाला। कोई कलर नहीं है, कोई केमिकल नहीं है, कुछ नहीं है, हेल्दी है सारी चीज़ें। आप ज़रूर बनाइए। ये देखिए, और पालक और चुकंदर तो सब जगह मिल जाता है। ये मैं लगा रही हूँ सादा आटा। ये देखिए लगाना वही है जैसे गुंजियाओं के लिए लगाते हैं ना टाइट आटा, वैसे ही लगाना है। ये देखिए आप एक बार ज़रूर बनाइए जैसे मैं बना रही हूँ। अब मैं लोइयाँ तोड़ लेती हूँ। ये देखिए अब मैंने लो, लोइयाँ तोड़ ली हैं। अब मैं इनको बेल के आपको भर के दिखाऊंगी, खूब बराबर भर के दिखाऊंगी, देखना। ये बिल गई, तो पूड़ी से पतली बिलती है थोड़ी सी ये, तभी अच्छी बनती है। मैंने इस पर पानी लगा लिया साइडों से और मैं इसमें भरावन भर दूँगी। ये थोड़ा सा मुझे सूखा सा लगा था क्योंकि मैंने आटा इसमें डाला था, वो गुड़ डाला था ना, तो मुझे हल्का सा सूखा सा लगा था। तो मैंने इसमें थोड़े से पानी के छींटे दे के और इसको वैसा कर लिया है गीला। आगे दिखाऊंगी, वो मैंने हल्का सा गीला कर लिया है, तो ये सही से बढ़ जाता है। ये देखिए आप दूध के छींटे भी डाल सकती हैं, पानी भी डाल सकती हैं, तो हल्के से छींटे मारने पड़ते हैं, उसी से हो जाता है ये। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। ये देखिए अब मैंने सारी बेल ली है ये, और अब इनको मैं सेक लेती हूँ।
कुछ बिल गई हैं, मैं इनको सेक लेती हूँ। बिल्कुल स्लो स्लो आंच पे हमें इनको सेकना है, बहुत धीमी आंच पे। फटती नहीं है ये बिल्कुल भी। ये देखिए, बहुत अच्छे से सिक जाती हैं। मुश्किल से तीन मिनट, चार मिनट लगते हैं, सिक जाती हैं। सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए, एक बार ज़रूर बनाइए, होली पर बनाइए। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आप भी खाइए, सबको खिलाइए। होली।